इतने के रह जा। बस वह बोतल में पहले कपड़े छान कर का। और दवाई समझ कर एक एक चमचा।
Startup Ayurveda पर दोस्तों आपका स्वागत है। जैसे ही आपने देखा माता जी जिस वृक्ष की छाल को हाथ में लिए पकड़े हुए हैं, उस वृक्ष के बारे में हम आपको जानकारी देंगे। क्या दोस्तों आपको पता है यह कौन सा वृक्ष है? जी हाँ दोस्तों, हम आपको आपकी जानकारी के लिए बता दें, यह वृक्ष कोई आम वृक्ष नहीं है। हृदय के सभी तरह की बीमारियों में आपको यह वृक्ष बहुत फायदे करेगा। इस वृक्ष का नाम है अर्जुन वृक्ष। यह इसकी पहचान है। इसका फल इस तरह की आकृति का होता है। आपको पता ही है कि सामान्यतः पिछले कुछ वर्षों से हार्ट अटैक का आंकड़ा बढ़ते आ रहा है। ऑफिशियल तरीके से देखें तो इक्यावन प्रतिशत आंकड़ा पिछले तीन वर्षों में हार्ट अटैक का बढ़ चुका है। आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि जो ऑफिशियल है वो तो अलग है। जैसे कि अभी फ़िलहाल हमें राजू श्रीवास्तव जी को पहले सात स्टंट डले हुए थे, अभी दो स्टंट और लगे हुए हैं। तो आप कमाल की बात है, जो इतना हँसते हंसाते हैं उनको भी स्टंट लगे हैं। ये फ़र्क है हमारे खान पान का। हमारे खान पान इतना ख़राब बद से बदतर हो चुका है कि स्टंट तो लोग ऐसे लगवा रहे हैं जैसे कि सेना में किसी सैनिक को मेडल लग रहा है। हाँ, यह कोई मेडल नहीं है। स्टंट किसी तरह की समस्या का कोई समाधान नहीं है। यह एक इमरजेंसी में अपने आप को बचाने का तरीका है। अभी राकेश झुनझुनवाला जी इतने बड़े बिजनेसमैन, उद्योगपति, उन्होंने भी कहा है कि मैंने अपनी लाइफ में बहुत पैसा कमाया है, जो मेरे से पीछे छूट गया है वो है मेरी स्वास्थ्य है। तो दोस्तों कृपया स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, अपना हट्टा कट्टा तंदुरुस्त रहिएगा। अपना आपका स्वास्थ्य सही होगा तो अपनी आप पूंजी का, अपने धन माया का सबका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आप अपना समय निकाल कर अपना लिपिड प्रोफाइल टेस्ट कराइएगा और उसमें देखना आप एलडीएल कोलेस्ट्रॉल यदि आपका बढ़ा हुआ है तो भविष्य में आपको हार्ट अटैक संबंधी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों इस तरह की समस्या आपको ना हो, इसीलिए हम अपने चैनल पर लेके आए हैं ये अर्जुन वृक्ष। अर्जुन वृक्ष की छाल इतना ही चमत्कारी औषधि है कि इस छाल के सेवन से आपको हृदय संबंधित किसी भी तरह की बीमारी का कभी भी भविष्य में सामना नहीं करना पड़ेगा। यदि आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ है, आपका खून गाढ़ा है, शरीर में कहीं हृदय में ब्लॉकेज है, तो वो आपकी बिल्कुल तरह से ठीक हो जाएगी। अभी हम आपको बताएंगे इसके औषधीय गुणों के बारे में। ये देखिएगा किस तरह से छाल लोग उतार उतार कर ले जाते हैं। पिछले साल की छाल उतरी हुई है और अभी इस साइड खड़ा हुआ जो लड़का है वह भी अपने घर के लिए छाल उतार रहा है। तो इसकी छाल में हम कई तरह के औषधीय गुणों का फ़ायदा उठा सकते हैं। इसका सेवन और इसके फ़ायदे क्या क्या हैं वो इसके औषधीय गुणों के बारे में यदि हम बात करें तो इसमें एंटी इस्केमिक, एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी तथा जीवाणुरोधी एंटी माइक्रोबायल गुण पाए जाते हैं। इसमें लवण और कैल्शियम चौंतीस परसेंट मात्रा तो लगभग इसकी सूखे पाउडर में ही होती है। यदि हम इसको रॉ फॉर्म में छाल का ही डायरेक्ट उपयोग करें तो ज़्यादा होती है।
इनके क्षारों में सोडियम, एल्यूमिनियम व मैग्नीशियम प्रमुखता होता है। इसमें कैल्शियम व सोडियम पक्ष की प्रचुरता के कारण ही यह हृदय के सूक्ष्म स्तर पर जाकर कार्य करता है, आपकी ब्लॉकेज को हटाता है, जो आपकी असामान्य धड़कन तथा BP बढ़ना, घबराहट, बेचैनी की शिकायत को दूर करता है। यह कफ और पित्त रोगों को शांत कर देता है। इसमें ड्रग्स ऑफ हिंदुस्तान के प्रसिद्ध डॉक्टर घोष के अनुसार यह हृदय के रोगों में नंबर वन औषधि मानी गई है। आप इसका उपयोग इस तरह छाल उतार कर छोटे छोटे टुकड़े कर लें, मानो चॉकलेट के आकार के टुकड़े कर लें। इन टुकड़ों को आप रात को एक गिलास पानी में भिगो कर रखेंगे, जिस तरह हम चने भिगोते हैं। तो पूरी रात पानी में सोख होने के बाद इससे इसका अर्जुन के छाल का सत्व उस पानी में चला जाएगा, मतलब कि पूरा असर उस पानी में चला जाएगा। तो आप उस पानी को छान कर सुबह खाली पेट उस एक गिलास पानी को पी लें और आधा घंटा तक कुछ ना खाएं। और इसी तरह का प्रयोग लग, लगातार तीन महीने करें, बीच में पंद्रह दिन छोड़ दें। ऐसा प्रयोग करने से आपकी असामान्य धड़कन और दिल की सभी तरह की समस्याएं, ब्लॉकेज आप मानोगे पहले से बहुत हद तक ठीक हो जाएगी। एलोपैथिक की बात करें दोस्तों, मेरा मानना है कि शुरुआती दौर में इमरजेंसी के लिए, रोक रखाव के लिए आप एलोपैथिक दवाई ले सकते हैं। मैं एलोपैथी से आपको बिल्कुल मना नहीं कर रहा हूँ, आप एलोपैथी ले लें, तो साथ साथ उसके Ayurveda को भी शुरू करें ताकि आप बीमारी आपको बिल्कुल ना हो। ये आप इसकी असली पहचान कर लीजिएगा। इसके हर वृक्ष के पंद्रह प्रजातियाँ होती हैं, मतलब कि अर्जुन वृक्ष की पंद्रह प्रजातियाँ हैं और इस प्रजाति में आपको कटे फटे पत्ते नज़र आएंगे। पौधा चाहे आप छोटा लेके आओ नर्सरी से, तब से लेके और इसका पौधा साठ फीट तक ऊंचा हो जाए, आपको पत्ते इसके इस तरह के कटे फटे ही मिलेंगे। मैं आपको स्क्रीन पर इसका नया छोटा पौधा दिखा रहा हूँ। हमने अभी अभी अपने गांव में पिछले दो महीनों में तीन सौ पौधे लगाए हैं, जिसमें से इक्यावन पौधे हमने अर्जुन के ही लगाए हैं, दस पौधे आंवला के हैं, हरड़ा के, भेड़ा के और कई तरह के आयुर्वेदिक जैसे सुंझना हमने पौधे लगाए हैं। दोस्तों आप भी इस तरह अपने गांव में जहां आपकी खाली जगह पड़ी है, सरकारी स्थान है, वहां पे पौधे लगाइएगा और Ayurveda का, कुदरत का, इन जड़ी बूटियों का फ़ायदा उठाइएगा। दोस्तों अभी मैंने पीछे बताया था इसका सेवन किस तरह करना है। ये तो दोस्त अभी काट कर जैसे ताज़ी छाल उतर रही है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में, इसको अभी तो काट कर हम ताज़ी छाल को ही इस्तेमाल कर सकते हैं रात को पानी में भिगोकर। उसके बाद हम इसका एक कम से कम दस बारह किलो छाल उतार लें, पाँच छः पेड़ों से, अब बीस किलो भी उतार लें। उसको आप छोटे छोटे टुकड़े करके घर में रख लीजिएगा और उन टुकड़ों से आप पहले तो चाय भी पी सकते हैं बना के आप। हम आपको चाय के बारे में अपनी अगली वीडियो में डिटेल में बताएंगे। आप चाय में इसका सेवन कीजिएगा और बाकी बचे टुकड़ों को आप धूप में सुखाकर पेस्ट पाउडर बना लीजिएगा। वो पाउडर आपको पूरा साल काम आएगा। जैसे आप इस टुकड़ों को पानी में डालते हैं ना, वैसे ही उस पाउडर को एक चम्मच रात को पानी में डालना और सुबह उस पानी को छान कर पी लिया।
वह पानी भी आपको पूरा भरपूर फ़ायदा करेगा। हृदय की जिस किसी भी तरह की ब्लॉकेज, खून गाढ़ा, कोलेस्ट्रॉल और हृदय में enjinapain, ये सभी तरह की समस्याएं आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। और दोस्तों यही जानकारी हम आपको देना चाहते हैं कि अर्जुन वृक्ष का आप उपयोग कीजिएगा। आप इस तरह इसकी छाल उतार लिए, उतार लें, ये छाल उतरी हुई आपको ताज़ी, अभी ताज़ी है, पहचान आपको हम बता रहे हैं इसी तरह की है। छाल उतरेगी, अंदर मोटी छाल है इसकी, हल्की हल्की गहरे लाल रंग की, अंदरली साइड से चिकनी है और मोटी है। इस छाल को उतार कर आप रख लें, इसका पाउडर बना लें या इसको इसी रॉ फॉर्म में ले लें। तो इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो लेकर हम मिलते रहेंगे अपने चैनल पर। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़, वीडियो को लाइक तथा शेयर कर लीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।